ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਗੁਰਦੀਪ ਗਰੇਵਾਲ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ newsnumber.com ਤੇ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, 28 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ vekh baratan chaliyan। ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਿਵੇਕਲੇ ਵਿਸ਼ੇ ਤੇ ਬਣੀ ਇਹ ਫਿਲਮ, ਅ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ Binnu dhillon, ਕਰਮਜੀਤ ਅਨਮੋਲ ਅਤੇ Kavita kaushik ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਦਾਕਾਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰੀ ਆਉਣਗੇ। Kavita kaushik ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੱਕ ਲੰਮੇ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਹਿੰਦੀ ਟੀਵੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੰਦਰਮੁਖੀ ਚੌਟਾਲਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਅੱਜ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਐਂਡ Kavita kaushik ਸਾਡੇ ਨਾਲ newsnumber.com ਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸ ਫਿਲਮ ਬਾਰੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ma'am, warm welcome to Punjabi industry. ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਸੀਰੀਅਲਸ ਕੀਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ, ਐਂਡ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ punjabi ਇੰਡਸਟਰੀ, punjabi ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੋਗੇ?
Thank you पहले तो इस वार्म welcome के लिए। हाँ, मैं टेलीविज़न से पिछले पंद्रह सालों से जुड़ी हूँ और ठीक कॉलेज करने के बाद ही मैं बॉम्बे आ गई थी दिल्ली से। और एफ आई आर अपने आप में एक बहुत बड़ा शो रहा है। मुझे 52 अवार्ड्स मिले हैं एफ आई आर के लिए और मेरी पहचान बन गई एफ आई आर। जब मैं एफ आई आर कर रही थी उन दिनों में मुझे कुछ अच्छी punjabi फिल्में ऑफ़र हुई, लेकिन मैं, आपको पता ही है सीरियल्स कैसे होते हैं, आपने सुना ही होगा कि एक्टर सीरियल्स के सेट पे बेहोश होते हैं, तीस-तीस दिन काम करते हैं। तो मैं भी बीस दिन पच्चीस दिन एफ आई आर की शूट करती थी। उसके अलावा बाकी टेलीविज़न का मैं बहुत सारा काम, अवार्ड्स होस्ट करना और बिज़ी रहती थी उसमें, तो मैं कर नहीं पाई, मैं वक्त नहीं निकाल पाई। और मुझे ना बड़ी दिल में ये रहती थी कि इतनी अच्छी कहानियाँ मुझे सुनाई जा रही हैं, क्योंकि बड़ा अच्छा काम होता है यहाँ punjabi सिनेमा में, बड़ी अच्छी कहानियाँ बनती हैं। और मुझे लगता था कि अरे इतनी अच्छी अच्छी लोकेशन पे शूटिंग हो रही है, कनाडा हो रही है शूटिंग, मैं कहती थी अरे यार मुझे करनी है, पर टाइम नहीं मिला था। और जो एक अच्छी चीज़ चल रही है उसको छोड़ के you know कोई चीज़ पकड़ना समझदारी नहीं होती, क्योंकि एक प्रोजेक्ट के साथ बाकी भी कई चीज़ें जुड़ी होती हैं, बड़े कास्ट और क्रू सब जुड़े हुए होते हैं, सबके घर चल रहे होते हैं। तो जब हमने ये डिसाइड किया कि नहीं बस अब नौ साल हो गए हैं, अब हमें सबको चाहिए ब्रेक एफ आई आर से, उसके कुछ टाइम बाद ही मुझे ये बीच में थे बड़े सारे ऑफ़र, मराठी फिल्म थी कुछ, टीवी पे तो मैं कर ही रही थी, मैं रियलिटी शोज़ भी कर रही थी, झलक दिखला जा में भी शायद आपने मुझे देखा हो, और मेरा एक शो आ रहा था बिग मैजिक पे, फेक बुक विद कविता, तो इंटरेस्टिंग अलग अलग काम, फिर थिएटर भी मैं कर रही थी। और फिर उसी दौरान मुझे हैरी सर का मुझे फ़ोन आया, उन्होंने कहा कि जी मैं आपसे मिलना चाहता हूँ और मेरे पास एक कहानी है जो आप ही मतलब इस हीरोइन के रोल के लिए आप सूट हो गए। तो मैंने कहा आ जाओ जी, सुना दो। बस इन्होंने मुझे आके वो कहानी सुनाई, इन्होंने बड़े डिटेल में सुनाई और मुझे ना इनके नरेशन में ही ना पूरी फिल्म दिख गई। इतना अच्छा इन्होंने नरेशन दिया कि मुझे लगा कि इस फिल्म का तो मुझे पार्ट बनना ही बनना है। And I am so glad कि मैंने ये डिसीजन लिया एंड uh, बाकी सारी चीज़ों में से मैंने इस चीज़ को चुना and I stand by it. I own the film because I love the film and बहुत अच्छी बनी है। एंड आप सब देखिएगा vekh baratan chaliyan 28 जुलाई को अपनी पूरी फैमिली के साथ, फुल एंटरटेनिंग फैमिली फिल्म है ये।
ਫਿਲਮ ਦੇ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਵੱਲ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਫਿਲਮ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਕਈ ਨਵੇਂ ਚਿਹਰੇ ਮਿਲੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਵੀ ਸਾਡੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਚਿਹਰਾ ਮਿਲਿਆ। ਸੋ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਨਵੇਂ ਚਿਹਰੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਸਟਿੰਗ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਰੀਜ਼ਨ ਸੀ?
ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਸੀਰੀਅਲ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਦੇਖਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਫੈਨ ਸੀਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਸਟਾਈਲ, ਐਟੀਟਿਊਡ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਨਾ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਐਕਟ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹਦੇ 'ਚ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ vekh baratan chaliyan ਲਿਖੀ ਮੈਂ ਤੇ ਰਾਈਟਰ ਨਰੇਸ਼ ਕਥੂਰੀਆ ਨੇ, ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਹਰਿਆਣਵੀ ਦਾ ਆਈਡੀਆ ਆਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਕਲਚਰ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਹੀ ਬੇਸ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ਹਿਰ ਜਾਂ ਪਿੰਡ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਰੈਕਟਰ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਦਿਖਾਈਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਵੀ ਪੂਰੀ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਰੋਹ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉੱਧਰ ਵੀ ਪੂਰੇ ਰੋਹ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਾਟ ਵੀ ਪੂਰੇ ਰੋਹ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਉਹ ਫਿਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀਗੀ, ਚੰਦਰਮੁਖੀ ਚੌਟਾਲਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਈਂਡ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਦੋ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਵਾਸਤੇ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਉਦੋਂ ਇਹ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀਗੇ। ਆਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੀ ਮਿਲਣਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਰੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਦਰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ। ਮਤਲਬ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਵਧੀਆ ਦੇ ਸਕਦਾ ਸੀ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ, ਜੋ ਮੈਂ ਫਿਲਮ ਸੋਚੀ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਤਾਂ ਫਸਟ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਫਿਲਮ ਡਨ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸੈੱਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਏ, ਹਾਂ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ punjabi ਐਕਟਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਬਾਲੀਵੁੱਡ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ Kavita kaushik ਜੀ, ਗੋਬਿੰਦ ਨਾਮਦੇਵ ਮੁਕੇਸ਼ ਭੱਟ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸੀਗਾ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਟੈਕਲ ਕਿਵੇਂ ਕਰੂੰਗਾ, ਬਟ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਧਰ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੀਨੂ ਭਾਜੀ ਹੋਰਾਂ ਨਾਲ, ਭੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ, ਸੇਮ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੈਮਿਸਟਰੀ ਬਣ ਗਈ ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕੰਮ ਕਰਕੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਮੇਡੀ ਫਿਲਮ ਤਾਂ ਹੀ ਵਧੀਆ ਬਣ ਸਕਦੀ ਜੇ ਸੈੱਟ 'ਤੇ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਹੱਸਮੁੱਖ ਜਿਹਾ ਰਹੇ। ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਆਰਟਿਸਟਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਟ੍ਰੇਲਰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਉਹ ਦਿਖਦੀ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ।
ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਤੇ ਅਕਸਰ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹੀਰੋਇਨਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾਸ ਕਰ ਬੰਬੇ ਤੋਂ ਲਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਈ ਕੈਂਡੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਯੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਿਰਫ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਲਈ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੈਰੀਅਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ। ਮੈਮ ਦਾ ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਵੈਸੇ ਤੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਹੀ ਲਿਆ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਪੂਰੀ ਦੀ ਪੂਰੀ ਫਿਲਮ ਬਣਾਈ ਵੀ ਆ ਤੇ ਵੇਖੀ ਵੀ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ?
One of the best work. ਇੱਕ ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਸੀਗਾ ਕਿ ਚੰਦਰਮੁਖੀ ਚੌਟਾਲਾ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਉਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਲੋਕੀ ਐ ਨਾ ਕਹਿਣ, ਹੈ ਨਾ, ਵੀ ਉਹੀ ਲੱਗਦੀ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ ਸਰਲਾ ਡਾਂਗੀ, ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕੁੜੀ, ਜਾਟ, ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 2-3 ਘੰਟੇ ਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਰੈਕਟਰ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ, ਕੈਚ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤਾਂ ਹੀਰੋ ਸੀਗੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੀਰੋਇਨ ਦਾ ਕਰੈਕਟਰ, ਸ਼ਰਮੀਲੀ ਕੁੜੀ, ਬਲੰਟ ਵੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਫਾਦਰ ਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕਰਨਾ, ਰੋਮਾਂਟਿਕ, ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੇ ਰੰਗ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਰੈਕਟਰਸ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟਰਾਂਸਫਰਮੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਤੇ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਉਹ ਕੀਤਾ ਹੀ ਸੀਗਾ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਉਹ ਸੀਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਲੈਂਗ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹੋ ਹਰਿਆਣਵੀ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਪਿਓਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਟ੍ਰੇਨਰ ਸੀਗੇ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਟ੍ਰੇਨਰ ਸੁਨੀਤਾ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੰਗਲ, ਤਨੂ ਵੈਡਸ ਮਨੂ, ਉਹ ਦੋਨੋਂ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਾ ਚੁੱਕੇ ਸੀਗੇ ਹਰਿਆਣਵੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੇ ਨਾ, ਤੇ ਸੇਮ ਉਹੀ ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀਗੇ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਵਾਲੀ ਚੌਟਾਲਾ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਡਿਫਰੈਂਟ ਮਿਲੇਗੀ ਸਰਲਾ।
ਮੈਮ, ਇਸ ਫਿਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡ ਰੋਲ ਤੁਹਾਡੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇਗੇ Binnu dhillon ਹੋਰੀ, ਕਰਮਜੀਤ ਅਨਮੋਲ ਹੋਰੀ, punjabi ਇੰਡਸਟਰੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਨਾਮ ਨੇ ਐਂਡ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਾਮਿਕ ਰੋਲਸ ਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਐਪਰੀਸੀਏਸ਼ਨ ਅਵਾਰਡਸ ਵੀ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਨੇਗੇ ਐਂਡ Binnu dhillon ਖੁਦ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ ਕਾਮਿਕ ਅਗਰ ਮੈਂ ਜੋਨਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਵੀ punjabi ਇੰਡਸਟਰੀ 'ਚ ਜਾਣਾ and finally you stepped in ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਲਮ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਤੇ ਪੂਰੇ whole process, whole working experience ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਸੀ?
सी, मैं ये मानती हूँ कि कोई भी चीज़, कोई भी प्रोडक्ट जब बनता है ना, तो एक टीम वर्क होता है। कोई भी कैरेक्टर, हीरो या हीरोइन फिल्म से बड़ा नहीं होता और अ, अ, सबकी जो एनर्जी होती है ना, ये जैसे शोले है, वो सबकी एनर्जी, डायरेक्टर, फिर बच्चन साहब, वो बसंती में हेमा मालिनी, अपने धर्म जी, अ, फिर गब्बर सिंह, मतलब सारे के सारे सबकी एनर्जी, मतलब इनमें से कोई भी कम या ज़्यादा हो तो शायद वो चीज़ वैसी ना बने। तो ये एक I think किस्मत की भी बातें होती हैं, वक्त की बातें होती है कि सबकी एनर्जी एक दूसरे के मतलब प्रोजेक्ट में, वेदर it's director और लीड आर्टिस्ट्स, इवन जो uh, बाकी आर्टिस्ट हैं जो uh, छोटे बड़े तरह तरह के रोल्स में फिल्म में दिख रहे हैं, सबकी एनर्जी जब जॉइंट एफर्ट एक साथ आती है तो कभी-कभी कमाल के प्रोजेक्ट्स बनते हैं। दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे में राज और सिमरन अगर इम्पॉर्टेंट हैं तो अमरीश पुरी साहब भी उतने ही इम्पॉर्टेंट हैं, है कि नहीं? तो ये सबकी एनर्जी होती है और मैं वही बोल रही हूँ कि बहुत आ, मुश्किल से ऐसे प्रोजेक्ट्स बनते हैं जहाँ सबकी एनर्जी इतने अच्छे से सिंक हो जावे कि पिक्चर इतनी बढ़िया बल्लू।
बन्नू।
ਐਕਸੀਲੈਂਟ। ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਲਗਾਵ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਆਏ ਹੋ, ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਹੋ, ਪੰਜਾਬੀ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾਧਾ ਤੇ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਆ ਕੇ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਖਾਧੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਧੀਆਂ ਸੀ। ਉਹ ਕੀ ਕੀ ਖਾਧਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਐਂਡ ਫਸਟ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਆ ਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕਿਦਾਂ ਦਾ ਲੱਗਿਆ?
मेरे पापा एक पुलिस ऑफिसर थे और पंजाब में उनकी एज अ डीएसपी पोस्टिंग रही है। तो मेरे पापा को था लैंग्वेजेस पिकअप करने का ना नैक, तो वो पंजाबियों ਦੇ ਨਾਲ punjabi ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ और हरियाण हरियाणवियों के साथ वो अरे बालकों वही क्या बात होगी, इस तरह से वो उनसे बात करते थे। तो वो मेरी मम्मी बंगाली हैं, तो वो घर में मम्मी से जो ना प्यार से उनको छेड़ने के लिए बंगाली में भी बात करते थे। तो ये लैंग्वेजेस के साथ खेलने का जो I think हुनर है मुझे पापा से आया है। और पंजाब मेरे फादर के दिल के बहुत ही करीब था और उनके बहुत सारे punjabi फ्रेंड्स, सरदार फ्रेंड्स रहे हैं जो घर पे आते हैं और आज भी, मतलब आज मेरे पापा इस दुनिया में नहीं हैं, लेकिन उनका वो पूरा फ्रेंड सर्कल, मतलब मेरे uncles and everyone, they are all very close to us. तो मैं यही सबको, मैं इनफैक्ट मैं शूटिंग के दौरान भी हैरी जी को यही बता रही थी कि हैरी जी पापा ये फिल्म देखते ना, उनकी ये फेवरेट मेरा प्रोजेक्ट में से ये होना था, क्योंकि इस फिल्म की कॉमेडी एक तो साफ़ सुथरी पिक्चर बनी है हमारी पूरी, बिल्कुल फैमिली फिल्म है, रियल फिल्म है, और साथ ही दो सवा दो घंटे इतने फट से चले जाएंगे ना कि आपको लगेगा अरे यार ख़त्म हो गई पिक्चर। बिल्कुल मेरे you know पापा के मीटर की पिक्चर है ये। मैं बार बार इनको शूटिंग पे कहती थी कि हैरी जी you know तब शायद ये वो इमोशन मुझे इतने अच्छे से ये पर्सनली जानते नहीं थे, तो ये शायद वो उस इमोशन को ना उस समय शायद पकड़ पाए हों, लेकिन अब मैंने इतनी बातें कर ली हैं पापा के बारे में।
नहीं, मैं उस टाइम भी समझ गया था, पकड़ लिया था मैंने इमोशन।
<laughs> सो uh, मैं बहुत खुश हूँ कि you know, लेकिन बस हाँ इस बात का अफसोस है कि पापा देख नहीं पाएंगे मुझे uh, बड़े स्क्रीन पर इस ब्यूटीफुल सी फिल्म में। लेकिन it's a great experience. यहाँ का पंजाबियों का कल्चर तो you know all over the world famous है। यहाँ के कलर, यहाँ का खाना, यहाँ की एक uh, जो वाइब होती है, मतलब अपने आप ही जोश में आ जाता है बंदा, you know अगर कमरे में एक दो punjabi बैठे हो ना, तो कोई सैड भी बैठा हो ना, तो वो भी जोश में आ जाएगा कि हाँ भाई बताओ भाई कितने बल्ले बल्ले करनी है। <laughs> तो that's great. और हाँ, एक चीज़ जो मैंने यहाँ की खाई जो मैंने कभी नहीं खाई थी, वो है वो कुल्फा। कुल्फ़ी खाई थी मैंने, कुल्फ़ा नहीं खाया था। और ये हम लोग जा रहे थे यही प्रमोशन के लिए, हमारे प्रोड्यूसर साहब की गाड़ी में थे हम लोग सारे ही, हैरी जी भी, बीनू जी भी, अपने बाबा जी भी, तो हम सारे बैठे हैं और निकले हम लोग, तो एक जगह हाँ कुल्फ़ा कुल्फ़ा खाना सी, कुल्फ़ा खाना सी। मैंने कहा कुल्फ़ा क्यों होता है? इतने में आई जी भाई एक प्लेट, सबसे पहली प्लेट मुझे दी गई, तो मैंने कहा ठीक है, मैंने एक बाइट लिया, मैंने कहा ये क्या है, <laughs> लाओ लाओ और लाओ। तो हम लोग प्रमोशन के लिए लेट हो रहे थे, वरना हमने वहीं तीन चार प्लेट खा लेने थे, इतना टेस्टी था। तो फिर बाबा ने कहा कि भाई ये अमृतसर है <laughs> कविता जी। मैंने कहा राइट।
I think you are blessed ਕਿ ਅ, ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ punjabi ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸਟਾਰਟ ਮਿਲਿਆ punjabi ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਇੰਡਸਟਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋਗੇ?
सी हर किसी की ना एक पर्सनल बैटल होती ही है। ऑफ कोर्स मैं बहुत लकी हूँ कि मुझे you know क्योंकि इतने सारे लोग हैं। अभी हैरी जी और मैं यही डिस्कस कर रहे थे कि बम्बई में मतलब एक जगह है जहाँ पर ऑफिसेज ही ऑफिसेज हैं और बड़ा मुश्किल हो जाता है कई बार ये डिसाइड करना कि जी फ़ोन आया है तो ये लोग ठीक है नहीं ठीक हैं कैसे हैं। तो yes you are right, I have been very lucky in that regard कि आ, ना ना सिर्फ मेरी टीम एक बहुत ही काबिल टीम है, but as people they are very genuine. ये एक लड़की के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। तो येस I I believe कि शायद पापा ही मेरे को ब्लेस कर रहे हैं ऊपर से कि मैंने इतनी जेन्युइन you know team के साथ मेरे को मेरा फर्स्ट ब्रेक मिला है। और जैसे कि मैंने कहा यहाँ की कहानियाँ बहुत अच्छी हैं, कंटेंट। इनफैक्ट हैरी जी की जो नेक्स्ट फिल्म आ रही है बीनू जी के साथ ही है, उन्होंने हमने गाड़ी में उन्होंने मेरे को कहानी सुनाई and I was like wow, you know ऐसी कहानियाँ हम टीवी पे नहीं देखने को हमें मिलती। हमें जो टीवी पे ऑफर्स आते हैं ना, मतलब मैं और मेरी बहुत बड़ी बड़ी actresses my friends you know हम लोग फ़ोन पे डिस्कस करते हैं एंड we are like चल फार्म खोल लेते हैं, कहीं खेती करते हैं, ये क्या ऑफर आ रहे हैं, you know ये क्या बन, और टीवी चलाते हैं तो ऐसा नहीं है कि कुछ और बन रहा है हमें नहीं मिल रहा। आपको खुद ही पता है आजकल क्या कंटेंट आ रहा है टीवी पे। दस साल के बच्चे की शादी हो रही है, एक हीरोइन मक्खी बन जाती है, एंड आप वैसे भी टीवी ऑन करो कहानी तो है ही नहीं, you know so perform करने के लिए कुछ है नहीं, एंड सो आर्टिस्ट फिर सोचता है कि क्या क्या। So yes like I said कि इन इनफैक्ट इन्हीं लोगों की इतनी अच्छी अच्छी कहानियाँ अच्छी बना रहे हैं फिल्में। I am looking forward to doing some more good content वाली अच्छी फिल्में इन punjabi.
ਅ, ਫਿਲਮ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਬੜਾ ਖਾਸ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਸਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਫਿਲਮ ਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੁਣ ਲਏ ਨੇਗੇ, ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਉਦੋਂ ਸੁਣਾਂਗੇ। ਤੇ ਫਿਲਮ ਦਾ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਗੁਰਮੋਹਨ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਲਮ ਦੇ ਹਾਂਜੀ।
ਹਾਂਜੀ, ਗੁਰਮੋਹਨ ਇੱਕ ਗਾਣਾ ਜਤਿੰਦਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਅਮਰਿੰਦਰ ਭਾਜੀ ਦਾ ਗਾਣਾ, ਅਮਰਿੰਦਰ ਗਿੱਲ ਜੀ ਦਾ Song ਹੈ ਸੁੱਖ, ਉਹ ਜਤਿੰਦਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਦੋ ਗਾਣੇ ਰਣਜੀਤ ਬਾਵਾ ਜੀ ਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਅਮਰਿੰਦਰ ਜੀ ਦਾ, ਗੁਰਸ਼ਬਦ ਨੇ ਗਾਇਆ, ਰਫਤਾਰ ਦਾ ਗਾਣਾ।
ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਨਾਲ
ਹਾਂ, ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਤੇ ਹਰਮਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ, ਚਾਰ ਗਾਣੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਅਸੀਂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸਾਡੇ ਔਨ ਏਅਰ। ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਸਪੌਂਸ ਮਿਲਿਆ ਫਿਲਮ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ, ਜਿਵੇਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨਾਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਗਾਣੇ ਲਿਖੇ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਤੇ ਹਰਮਨ ਨੇ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਫਿਲਮ 'ਚ ਦੇਖਿਓ।
आपको punjabi म्यूजिक कैसा लगा?
आपको पता है, आप हैरी सर से पूछो, जिस दिन फर्स्ट डे vekh baratan chaliyan I think release हुआ था हमारा, मैंने इनको तभी कहा था मेरे को गाने भेजो, मेरे को गाने भेजो।
ਹਾਂ,
फिर लारी आया, मैंने इनको कहा मेरे को गाने भेजो, मेरे को गाने भेजो। कह रहे भेजता हूँ मैं तुम्हें भेजता हूँ। फिर सुख आया, मैंने कहा अब तो भेज दो।
ਸੁੱਖ, ਹਾਂਜੀ,
उसके बाद अभी मेरे ख्याल से कल या परसों ये आया ना नू लबनी।
ਹਾਂ,
मैंने कहा अरे एक से एक बढ़कर गाने हैं। And I personally I am a big fan of Punjabi music, Punjabi Sufi music also I really love. तो वो मेरा जोन है you know सुनने के लिए। uh, तो मैं खुद भी you know शाम को अपना बारिश होती है, थर्टीएथ फ्लोर पे मैं रहती हूँ, तो बड़ा मौसम के मज़े लेते हुए you know evening में जब बारिश होती है, बॉम्बे में आजकल बारिश का मौसम है, I am listening to Punjabi folk music और लिटिल you know सूफी वाला। I think इस फिल्म में वो सारे फ्लेवर्स हैं म्यूज़िक में जो जिसके लिए Punjabi music is famous. Naughtiness भी है, Lari is a full on romantic naughty fun you know dancing number. Vekh Baratan Chaliyan, even जो रफ्तार का भी आप लोगों ने सुना नहीं है, जब वो आएगा तो आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। सुख में तो मतलब आ, मुझे पता नहीं था कि अमरिंदर जी की इतनी मेलोडिक आवाज़ है, क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा एक्सपोजर था नहीं punjabi फिल्म्स का या म्यूज़िक का। It's really great. पूरी जो एल्बम है, एल्बम कर दो ना रिलीज़।
बस अभी कर रहे हैं, जल्दी कर रहे हैं।
मैं बस इनको ही बोलती रहती हूँ, मुझे एल्बम रिलीज, मेरे को एक सीडी दे दो, मैं हीरोइन हूँ, मैनू सुन लेन दो।
ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀ, ਗੂਗਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਸਰਚ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕਰੈਕਟਰਸ ਹੀ ਆਫਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੀਅਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਟਰਨਿੰਗ ਪੁਆਇੰਟ ਦਿੱਤਾ ਐਂਡ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰੀਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ punjabi ਫਿਲਮਾਂ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਚੈਪਟਰ ਐਡ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ?
Very nice question. Um, तो मैंने जैसे बताया कि मैं कॉलेज मैंने ख़त्म किया था, तो मैंने मैस कम्युनिकेशन का मैं ना कोर्स करने के लिए जामिया में दिल्ली में मैंने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया। लोग पास नहीं होंगे और मैं यूजुअली किसी चीज़ में पास नहीं होती थी, पर मैं इसमें पास हो गई। तो मैंने कहा अरे यार जामिया में एडमिशन मिल गया, और मुझे वो बनना था जो आप कर रहे हो। मैंने कहा मैं रिपोर्टर बनूंगी, बिहाइंड द कैमरा रहूँगी, मैं कैमरा पर्सन बनना चाहती थी, डायरेक्टर बनना चाहती थी। तो ये ये था मेरे दिमाग में। मैंने नहीं सोचा था कि मैं in front of the camera रहूँगी, क्योंकि मुझे मुझे लगता था मैं तो इतनी ना सुंदर हूँ ना मेरे, मैं नहीं नहीं मैं बिहाइंड, ये ऐसा मुझे आई यूज़ टू थिंक। तो जिस दिन मैं पहले दिन कॉलेज अटेंड करने जा रही थी अपना पोस्ट ग्रेजुएशन, वैसे तो मैंने अपना कॉलेज इंद्रप्रस्थ से किया है, फिलोसफी ऑनर्स। तो मैं और मेरी फ्रेंड, तो मेरी फ्रेंड ने कहा कि सुन सुन बालाजी के ना ऑडिशन हो रहे हैं वेंकटेश्वर कॉलेज में, साउथ कैंपस में, चल दे के आते हैं। मैंने कहा नहीं यार पहला दिन है, जाके लेक्चर अटेंड करते हैं। कहती चलना थोड़ी देर में आ जाएंगे, वो बाद वाला लेक्चर अटेंड कर लेंगे। मैंने कहा चल ज़िद करिए चलते हैं। तो हम, मैं एक टिपिकल सी कहानी है कि उसके लिए मैं गई थी, और ऐसा ही स्टूडियो था वहाँ पे, मतलब रूम था वहाँ पे वेंकी में, वेंकटेश्वर में, और जहाँ पे ऑडिशंस हो रहे थे। तो जो ऑडिशन ले रहे थे उन्होंने कहा आप आप भी आओ आप। मैंने कहा नहीं नहीं मेरे से, मैं तो in front of the camera मैं नहीं, नहीं नहीं हमने लाइनें ही तो बोलनी है, आप ये लाइनें बोल दो। तो मैं भी मस्ती कर रही थी, मैंने कहा चलो ठीक है, मैं मैंने मस्ती मस्ती में वो लाइनें बोल दी। मुझे एक हफ्ते बाद एकता कपूर जी के ऑफिस से उनके सेक्रेटरी का फ़ोन आया कि एकता को बहुत अच्छा लगा है आपका ऑडिशन, और इस शो में कुटुम्ब नाम का एक शो था, कुटुम्ब का सीज़न टू, उसमें जो नेगेटिव लीड है उसके लिए उन्होंने आपको पसंद किया है, क्योंकि ये एक टिपिकल you know था कि लंबी पतली लड़की नेगेटिव you know उसको वैसा वो रिच बिच एक बोलते थे, इसको ये बना दो। तो मैंने कहा ठीक है ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो मैंने मम्मी को कहा, मम्मी ने कहा चल घूम के आते हैं, हमारे वहाँ पे फ्रेंड्स भी हैं, फैमिली फ्रेंड्स बॉम्बे में, उनसे भी मिलाएंगे। बस ये पंद्रह साल पहले की बात है। मैं जो आई एक बार, very thankful to Ekta Kapoor, उन्होंने मुझे बहुत काम दिया और मुझे जो वो स्ट्रगल होती है कि एक नए शहर में आके काम ढूंढने वाली स्ट्रगल मुझे नहीं करनी पड़ी। मुझे एक सीरियल के बाद दूसरा सीरियल, और सब में यूजुअली वैसा ही होता था कि you know मैं हीरोइन की बैंड बजाने आ गई हूँ, you know TV पे <laughs> जो चलता है। तो मुझे उसके लिए बहुत अवार्ड्स मिले, best actress in a negative role, Star Plus, Star Parivaar awards में best actress in this that in a negative role. वो जब मैं कर रही थी ना, फिर एक पॉइंट आया कि तीन चार साल में मैं थोड़ा सा, मेरे को लगा यार सेम हो रहा है, कुछ मुझे और करना है। फिर एफ आई आर के मेकर्स ने मुझे अप्रोच किया क्योंकि उनको एक थोड़ी टावरिंग पर्सनालिटी चाहिए थी एफ आई आर के लिए। एफ आई आर में भी किसी और का हो रखा था, कॉन्ट्रैक्ट तक साइन हो रखा था। फिर जब वो मेरे से मिले, मैंने उनको कहा, मैंने कहा इसको आप ना हरियाणवी बनाओ या आप इसको punjabi बनाओ। मैंने कहा मैं punjabi सीखती हूँ, मुझे है हल्का सा, मैं सीख लूँगी एक्सेंट, मैं कर लेती हूँ। तो उन्होंने हरियाणवी मैंने बोली, उनको बड़ी पसंद आई। फिर मैंने साइन कर लिया ना, तो एक न्यूज़ चैनल ने ये एक खबर निकाली कि भाई अब तक तो नेगेटिव रोल्स में अपनी धाक जमाई है कविता ने और अवार्ड्स भी जीते हैं, देखते हैं कॉमेडी में अब इनकी दाल गलती है नहीं। अब आप देख लो मेरी दाल जो है ना इतनी पक गई है कि यही मेरी इमेज बन गई है, दाल मखनी।
ਦਾਲ ਮੱਖਣੀ ਬਣ ਗਈ।
ਜੀ, ਸੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਜਾਣ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, punjabi ਹਰਿਆਣਵੀ ਮਿਕਸ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀ ਹੈ। ਅਠਾਈ ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਫਿਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ vekh baratan chaliyan. ਰਿਦਮ ਬॉयਜ਼ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਦਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਲੋਕੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਿਨੇਮਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਟਾਈਲ ਦੇ ਨਾਲ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰ ਦਿਓ।
ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਜੀ, ਜਿਵੇਂ ਡੇਟ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣੇ ਦੱਸੀ ਹੈ, ਅਠਾਈ ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ vekh baratan chaliyan, ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ। ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਲਮ ਬਣੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਕਾਰਡ ਹੈ, ਅੰਗਰੇਜ਼, ਲਵ ਪੰਜਾਬ, ਬੰਬੂ ਕਾਟ, ਲਾਹੌਰੀਏ, ਇੰਨੀਆਂ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਫਿਲਮਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਇਸ ਡਾਇਰੈਕਟਰਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਕਾਮੇਡੀ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਮਿਸਟਰ ਐਂਡ ਮਿਸਿਸ ਫੋਰ ਟਵੰਟੀ, ਉਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਫਿਲਮ ਸੀ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਟ੍ਰੇਲਰ ਤੋਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਫਿਲਮ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਮਿਸ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਫਿਲਮ ਦੇਖ ਕੇ ਨਿਰਾਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਵੋਗੇ, ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣ ਜਾਓਗੇ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਓ ਅਠਾਈ ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ vekh baratan chaliyan ਤੁਹਾਡੇ ਨੇੜੇ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ ਘਰਾਂ 'ਚ with your friends and family. Thank you ਜੀ।
हरियाणवी में हो ਜਾਏ।
हरियाणवी क्या, ਮੈਂ punjabi ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ। ਸੂਟ ਬੂਟ ਸੋਹਣੇ ਜੇ ਪਾ ਲਓ, ਟਾਈਆਂ ਸ਼ਾਈਆਂ ਕੱਸ ਕੇ ਲਾ ਲਓ और जल्दी से आ जाओ सिनेमा घरों ਵਿੱਚ और देख डालो vekh baratan chaliyan 28 जुलाई। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ।
ਹੁਣ ਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ ਬਣਦਾ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਸੋ 28 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ, Binnu dhillon, ਕਰਮਜੀਤ ਅਨਮੋਲ, Kavita kaushik ਖੁਰਾਂ ਦੀ ਫਿਲਮ ਆ ਰਹੀ ਹੈ vekh baratan chaliyan. ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਟ੍ਰੇਲਰ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਕਮਾਲ ਦੇ ਗੀਤ ਵੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਦੇ ਲਈ ਐਂਡ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਨੇੜੇ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।